हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे आरसीडी और एसीबी के बीच में जो अगला टी टेन का मैच होने वाला है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों आरसीडी और एसीबी के कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर क्या बैटिंग ऑर्डर रहने वाला है, दोस्तों कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर कंप्लीट आपको दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और किसी आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए अपने team के अंदर ट्राई कर सकते हैं। सारे प्लेयर्स का स्टेट्स मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। दोस्तों एक बार इस वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करना ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट जानकारी इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप इस मैच के अंदर बेहतर से बेहतर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की team बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी का मैं जैसे वीडियो में अपलोड करूँगा दोस्तों आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना। आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है भाइयों, हमें लाइक करके सपोर्ट ज़रूर करें। और सबसे ज़रूरी बात है कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा भाइयों, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद फाइनल team आपको इस मैच का यहीं पे मिलेगा अगर कोई भी बदलाव आता है हमारे team में। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे मैंने आपको पिन कर दिया है लिंक, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब स्टेट्स की ओर आगे बढ़ेंगे। ये जो मैच है रग्बी क्रिकेट रेस्टोरेंट में ये मुकाबला होने वाला है और यहाँ का पिच कंडीशन की बात करते हैं तो ये एक बैलेंस पिच है दोस्तों और पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है इस ग्राउंड पे। अभी तक देखोगे कल के जो चार मैचेस इस ग्राउंड पे हुए हैं, जिसमें से दो मैचेस फर्स्ट बैटिंग team ने विन करा था दोस्तों, जो पहले बल्लेबाजी करा है, और सेकंड बैटिंग team ने दो मैचेस यानी कि जीतते हुए यानी चेजिंग करते हुए जीतते हुए आ रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि टॉस का ज़्यादा लॉजिक आपको इस ग्राउंड पे देखने को नहीं मिलेगा, यानी जो भी team स्ट्रांग है, जो टी, जो भी team के प्लेयर्स अच्छे परफॉर्म करेंगे उनके ही जीतने के चांसेस बना रहेगा, ठीक है। बाकी आरसीडी के कल के दो मैचेस में अगर आप देखेंगे तो 149 का टारगेट इन्होंने दिया था पहले बल्लेबाजी करते हुए, लेकिन वीआईके की team ने 93 तक ही चेस कर पाए थे। लेकिन वहीं सेकंड मैच में अगर आप देखेंगे तो 111 रन का टारगेट दिया था, लेकिन वीआईके की team ने इस रन को चेस कर लिया था। यानी दो मैच के अंदर देखोगे तो एक मैच जीता है और एक मैच लॉस करते हुए आए हैं। लेकिन वहीं एसीबी की बात करते हैं भाइयों, तो एसीबी के team की तरफ से देखोगे पहला मुकाबला जो कि लॉस किया है और दूसरा मुकाबला 75 का टारगेट दिया था जो कि यूएससीएम के team ने चेज नहीं चेज कर लिए थे। यानी दो मैच अगर आप देखोगे तो यू यहाँ पे कल के जो यहाँ पे ए एसीबी के कल के दो मैचेस अगर आप देखेंगे दोनों ही मैचेस यहाँ पे लॉस करते हुए आए हैं।
चलिए अब बैटिंग ऑर्डर देख लो। यहाँ पे जो मुस्तफ़ा खान जो कि आरसीडी के team के तरफ से जो है ना ये खिलाड़ी ओपन करते हुए दिखते हैं दोस्तों, विकेट कीपिंग में नजर आएंगे। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए 89 रन स्कोर करा है, दूसरे मैच के अंदर दो रन बनाए हैं। ये जो खिलाड़ी है team के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों, ओपनर बैट्समैन है, बढ़िया प्लेयर रहने वाले हैं। संदीप कंबोज की बात करते हैं, team के कैप्टन है, ये भी ओपन करते हुए दिखेंगे। पहले मैच के अंदर 52 रन स्कोर करा है, दूसरे मैच के अंदर 10 रन बनाए भाइयों। यहाँ पे दो ओवर की गेंदबाजी में 20 रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं निकाल पाए थे। लेकिन ये जो खिलाड़ी है दोस्तों ये team के ओपन भी करेंगे, प्लस दो ओवर गेंदबाजी भी करेंगे, कैप्टन है, बेस्ट रहेगा दोस्तों। इन दोनों को जरूर ट्राई करना जो team के आपको टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करते हुए दिखेंगे। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे एयाज अहमद के बारे में। ये पहले यहाँ पे देखोगे पहले मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए सात रन बनाए हैं, दूसरे मैच के अंदर एक ओवर गेंदबाजी करा था जहाँ पे पाँच रन खर्च किए थे, लेकिन कोई विकेट नहीं निकाल पाए थे भाइयों। बाकी बिलाल जडरन, ये दोस्तों पहले मैच के अंदर दो ओवर की गेंदबाजी में बाईस रन खर्च किए थे और तीन विकेट अपने नाम करा था। फिर यहाँ पे पाँच नंबर पे बैटिंग करते हुए दोस्तों इन्होंने चार चार रन बनाए थे, प्लस बाईस रन खर्च करते हुए दो विकेट निकाले हैं। भाइयों ये जो खिलाड़ी है ना ये दो ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, team के बहुत बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है भाइयों, और इन्हें अपने team के अंदर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, जो बॉलिंग आपको कन्फर्म दो ओवर तक करते हुए दिखेंगे। बाकी अमृत पॉल ये पहले मैच के अंदर आठ रन खर्च करते हुए तीन विकेट निकाले हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फोर्थ रन पे खेलते हुए इक्कीस रन बनाए हैं, ये भी प्लेयर बहुत मजबूत रहेगा। ये जो है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बॉलिंग कंफर्म करते हुए आपको दिखेंगे। फजल कसीम जो कि पहले मैच के अंदर पंद्रह रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले हैं, फिर सेकंड राउंड पे खेलते हुए ग्यारह रन बनाया हुआ दोस्तों। ये पहले मैच के अंदर एक विकेट निकाला तो दूसरे मैच के अंदर ग्यारह रन बनाए हैं। बाकी गणेश पटेल की बात करते हैं तो एक ओवर की गेंदबाजी में ग्यारह रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला था। कपिल ये पहले मैच के अंदर छः रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला। फिर सात नंबर पर बैटिंग करते हुए जीरो रन बनाए थे, लेकिन चौंतीस रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले। दोस्तों गेंदबाजी ये भी कंफर्म करते हैं आरसीडी की team की तरफ से, ध्यान रखना, बढ़िया बॉलर है। गौरव पटेल ये बैटिंग बॉलिंग नहीं करा, आप इनको अवॉइड कर सकते हैं। अलमास तरीक ये दो ओवर की गेंदबाजी में इकतीस रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला था, इनको अगर आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं, गेंदबाजी दो ओवर करेंगे। वकास वीर की बात करेंगे, थर्ड डाउन पे खेलेंगे, ये थर्टी सिक्स रन बनाए थे पहले मैच के अंदर, ठीक है। दूसरे मैच के अंदर तो पहले मैच के अंदर को ट्राई नहीं किया गया था, दूसरे मैच के अंदर को लाया गया था team में, जहाँ पे थर्टी सिक्स रन बनाए थे और उन्नीस रन खर्च करते हुए एक ओवर की गेंदबाजी में एक विकेट निकाले थे। दोस्तों बहुत अच्छे पॉइंट्स दिए लास्ट मैच के अंदर, बढ़िया प्लेयर रहेगा, जल्दी बैटिंग के साथ साथ आपको गेंदबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। करण पटेल छः नंबर पे खेलते हुए जीरो रन बनाया, इनको इनको ड्रॉप कर सकते हैं, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है। तो ये जो है ना भाई, ये आरसीडी का बैटिंग ऑर्डर है, आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा। तो बैटिंग ऑर्डर आपके सामने है, इसमें से जो भी बैटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर को देखते हुए प्लेयर्स को अपनी team के अंदर आप ट्राई कर सकते हैं। लेकिन एसीबी की बात करते हैं भाइयों, यहाँ पे आपको तोजो थॉमस खेलते हुए नजर आएंगे, team के सेकंड राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर यहाँ पे सात रन बनाए हैं, team के सेकंड राउंड का बैट्समैन है भाइयों। बाकी एल्फिन थॉमस ये भी ओपन करते हुए नजर आएंगे। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए नौ रन, दूसरे मैच के अंदर तीन रन स्कोर करा है। ये जो team के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करेंगे भाई, वो ओपनर बल्लेबाज है, इन्हें अपने team के अंदर ज़रूर ट्राई करना।
सोनम रवि फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर तीन रन बनाए थे, यहाँ पे सत्रह रन खर्च किया था और एक विकेट निकाले भाइयों। team के फर्स्ट राउंड पे बैटिंग के साथ साथ गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे, इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, बढ़िया ऑप्शन रहेगा। दूसरे मैच के अंदर पाँच रन स्कोर करा है दोस्तों, team के टॉप ऑर्डर पे खेलेंगे, ध्यान रखना, बढ़िया पिक है। अर्जुन की बात करेंगे, ये ओपन करेंगे, team के कैप्टन है। पहले मैच के अंदर दो रन, दूसरे मैच के अंदर ट्वेंटी फाइव रन बना के एक विकेट निकाले हैं। तो भाइयों ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, जो team के ओपन के साथ साथ दो बार गेंदबाजी करेंगे, इन्हें भी अपने team के अंदर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। जीवी जोकेब की बात करते हैं तो नौ नंबर पे बैटिंग करेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, दूसरे मैच यहाँ पे उसी मैच में देखोगे तो यहाँ पे दो ओवर गेंदबाजी भी करा था, ग्यारह रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले इन्होंने। बाकी यहाँ पे जुनो की बात करेंगे, आठ नंबर पे बैटिंग करेंगे, पहले मैच के अंदर चौदह रन बनाए थे, एक विकेट निकाला है। फिर यहाँ पे बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा था दोस्तों। ये जो खिलाड़ी है इनका बैटिंग देखोगे राइट हैंड फास्ट बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे और फास्टर बॉलर को इस ग्राउंड पे मैंने आपको बताया था कि ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। बढ़िया प्लेयर है, पहले मैच के अंदर अच्छा पॉइंट्स इन्होंने दिया था, लेकिन दूसरे मैच के अंदर नहीं बना पाए थे, लेकिन अच्छा प्लेयर है। बाकी मनु थॉमस की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर छः रन बनाए थे, दो विकेट निकाला है। फिर यहाँ पे दोस्तों दो रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। ये जो खिलाड़ी ये भी दो ओवर तक बॉलिंग करते आपको दिखेंगे। बाकी अजमाल सलाम जो कि पाँच नंबर पे बैटिंग करेंगे, पहले मैच के अंदर आठ रन प्लस एक विकेट, फिर यहाँ पे पाँच रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला था। ये जो ये जो बॉलर है दोस्तों ये भी दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे और इन्हें एज ए बॉलर ज़रूर ट्राई करना अपनी team के अंदर, बढ़िया गेंदबाजी करेंगे। बाकी नंदू की बात करेंगे दोस्तों, छः नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर एक रन, दूसरे मैच के अंदर चार रन, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। नितिन दास ये चार नंबर पे बैटिंग करेंगे, पहले मैच के अंदर दो रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला। फिर यहाँ पे तीन रन बनाए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला। ये जो खिलाड़ी है चार नंबर पे बैटिंग के साथ साथ दो ओवर ये भी गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे भाइयों। एज ए ऑलराउंडर प्लेयर जरूर ट्राई करना, जो बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी यहाँ बॉलिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं। बाकी रोहित की बात करेंगे दोस्तों, ये थर्ड डाउन पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, दूसरे मैच के अंदर नौ रन स्कोर कराया, team के तीन नंबर पे बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं। तो ये बैटिंग ऑर्डर है दोस्तों, आप जो देख रहे हैं ये आरसीडी और एसीबी का बैटिंग ऑर्डर है जो आप देख रहे हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा। इसमें से आपको जो भी बैटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर को देखते हुए प्लेयर्स को अपनी team के अंदर ट्राई कर सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक team बना के रखा है बिफोर लाइनअप, चलिए उस team की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा दोस्तों। एम खान को मैं ट्राई करूंगा, आरसीडी के team की तरफ से ये बेस्ट प्लेयर है, team के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करने के लिए आते हैं। आर रंजन को अगर आप लेना चाहते हो तो जीएल में ट्राई कर सकते हो भाइयों। बैटिंग ऑर्डर और स्टैट्स आपने भी वीडियो के अंदर देखा है, तो अपने साइड से दोस्तों अगर आप एक दो खिलाड़ी चेंजेस करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। बैटिंग में मैंने तीन बैट्समैन को ले रखा है, एस कंबोज team के टॉप टॉप ऑर्डर पे खेलते हैं। मैं यहाँ पे एसीबी के team की तरफ से इनको ट्राई करूंगा, इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी बेटर है। आई अहमद को लेने वाला हूँ। ये तीन बैटिंग सेक्शन में जो बहुत बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। बाकी अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं तो यहाँ पे एन कृष्णन को ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अब रहा ऑलराउंडर की बात, तो मैंने दोस्तों चार ऑलराउंडर को ले रखा है, जिसमें से बी जेडरन बेस्ट रहेगा, ए सलमान को मैं ट्राई करूंगा दोस्तों। बाकी यहाँ पे एम थॉमस को मैं ट्राई करने वाला हूँ और ए पाल। ये जो चार ऑलराउंडर प्लेयर है जो बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। एफ खान को अगर आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं, इनका भी रिकॉर्ड बेटर है।
अब रहा बॉलिंग की बात भाइयों, तो मैंने तीन बॉलर को ले रखा है। एस रवि जो कि team के कंफर्म दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, फास्टर गेंदबाज है दोस्तों एसीबी के team की तरफ से, ये भी team के बहुत बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है। बाकी दोस्तों मैं यहाँ पे डब्ल्यू वीर को ट्राई करूंगा, ये भी team के बहुत शानदार गेंदबाज है जो दो ओवर तक कंफर्म गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। अब रहा कैप्टनसी की बात, तो मैं एपाल को ट्राई करूंगा और वाइस कैप्टनसी के लिए बीस रन के साथ जाऊंगा। भाइयों ये जो दो खिलाड़ी है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों सबको पॉइंट्स देंगे, इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। अभी तक देखोगे तो बढ़िया रिकॉर्ड्स है, अच्छा पॉइंट्स दिए हैं। तो भाइयों ये मेरे साइड से team है, इसमें अगर आपको कोई भी बदलाव करना है तो वीडियो में जिस प्रकार बैटिंग ऑर्डर स्टैट्स दिखा है उसके बेसिस पे आप एक दो खिलाड़ियों को चेंजेस कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो से काफ़ी कुछ हेल्प मिला होगा भाइयों। वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thanks for watching.